बर्बाद गुलिस्ता करने को बस एक ही उल्लू काफी है, हर डाल पे उल्लू बैठा हो, बर्बाद गुलिस्ता क्या होगा। यही कुछ हाल इजराइल का भी हो रहा है, क्योंकि नेतन्याहू के जो मंत्रिमंडल में शामिल लोग हैं वे लोग नेतन्याहू को गलत सलाह दे रहे हैं। वे लोग चाहते हैं इजराइल हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाए और अब इजराइल ईरान को गीदड़ धमकी देने का काम कर रहा है। पूरी जानकारी आगे विस्तार से मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। नमस्कार, मेरा नाम NAVEEN KUMAR NANDAN और आप देख रहे हैं national dastak. आप सबको पता है बीते नवासी दिनों से इजराइल और फिलिस्तीन के बीच युद्ध चल रहा है। फिलिस्तीन के बेगुनाह लोगों को मौत के घाट इजराइल उतार रहा है। लेकिन इजराइल को क्या पहले लगता था, इजराइल के प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री ने क्या कहा था, हम 48 घंटे के भीतर ही हमास का नामो निशान मिटा देंगे। लेकिन तीन महीने पूरे होने जा रहे हैं और अभी ये लड़ाई निर्णायक मोड़ पर नहीं पहुंची है। और ऐसा लगता है तमाम जो जानकार हैं वे लोग बता रहे हैं फिलिस्तीन को आज़ादी मिलने वाली है। इजराइल जो मुंगेरी लाल के सपने पाल रहा था, जो सपने सजो रहा था, उन सपनों पर अब पानी फिरने जा रहा है, क्योंकि पूरी दुनिया के 155 से ज्यादा मुल्क फिलिस्तीन के साथ खड़े हैं। हूती अलग से अटैक कर रहा है इजराइल के ऊपर, हमास वाले अलग से मार रहे हैं इजराइल को, यानी इजराइल अब चौतरफा घिर गया है। और इसी बीच इजराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू का बयान आया है। वे डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, बंकर में खुद को शिफ्ट कर लिया है और उनको एक बात पता है, उनके पास इस वक्त लड़ाई लड़ने के लिए ना तो गोला बारूद है, ना ही उनके पास सैनिक हैं, ना ही उनके पास जवान हैं। उनके पास सिर्फ और सिर्फ गीदड़ धमकी है और उसी गीदड़ धमकी से वो लगातार हमास को, फिलिस्तीनियों को, ईरान को डराने और धमकाने का काम कर रहे हैं। अरे नेतन्याहू सुनो, तुम कान खोल लो, जब तुम्हारे पास नब्बे दिन पहले सब कुछ था, गोला बम बारूद था, तुम हमास का बाल बांका तक नहीं कर पाए, अब तुम कर ही क्या पाओगे। बड़ी बड़ी बातें तुम कर लो, यही सिर्फ तुम्हारे बस में है, इसके अलावा तुम्हारे बस की बात और कुछ भी नहीं है। देखिए लाइव हिंदुस्तान लिखता है, जहां मौका लगेगा मारते रहेंगे। लेबनान और ईरान में भीषण हमलों के बीच इजराइल की धमकी सामने आई है। इजराइल ने ईरान के सीनियर कमांडर को मार गिराया। राष्ट्रपति इब्राहिम बोले, इसकी कीमत तो चुकानी ही होगी। यानी जिस तरीके से सीनियर कमांडर को मारा गया है और ईरान खुल के कह रहा है, नेतन्याहू तुम सुनो, इसकी कीमत तुमको चुकानी ही पड़ेगी और वो वक्त बहुत जल्द आने वाला है जब तुम्हारा नामो निशान मिट जाएगा। पहले लेबनान में घुसकर मारा, अब ईरान में 103 की मौत, क्या इजराइल ले रहा बदला? खामेनेई बोले, शैतान दुश्मन दे रहा अंजाम। आगे लाइव हिंदुस्तान लिखता है, ईरान के सर्वोच्च नेता अयातुल्लाह अली खामेनेई ने बुधवार को दक्षिणी पूर्वी शहर करमन में हुए डबल बम धमाकों के पीछे देश के दुष्ट और आपराधिक दुश्मनों को दोषी ठहराया है। खामेनेई का इशारा इजरायल और अमेरिका की तरफ है। इन धमाकों में कम से कम 103 लोग मारे गए। अमेरिकी हमले में मारे गए जनरल सुलेमानी के सम्मान में उसकी कब्र पर आयोजित एक समारोह में हुए बम विस्फोटों में कम से कम 170 लोग घायल भी हुए हैं। उन्होंने इस विस्फोटों पर कठोर प्रतिक्रिया देने की कसम खाई है। खामेनेई ने कहा, ईरानी राष्ट्र के दुष्ट आपराधिक दुश्मनों ने एक बार फिर एक त्रासदी रची है और करमन में शहीदों की कब्रों के सुगंधित वातावरण में हमारे कई प्रिय लोगों को शहीद कर दिया है। करमन में हुए धमाकों को ईरानी सरकारी टेलीविज़न ने आतंकवादी हमला करार दिया। यह, यह हमला मध्य पूर्व में भारी तनाव और हमास के नंबर दो सालेह अल अरूरी की हत्या के एक दिन बाद किया गया है। सालेह को ईरान का सहयोगी बताया जा रहा है, जिसे बेरूत ड्रोन हमले में मार गिराया गया है। लेबनानी अधिकारियों ने इसके लिए इजरायल को दोषी ठहराया है। यानी जिस तरीके से मारा गया, बेगुनाहों को मारा गया, जो लोग कब्र पर आए हुए थे, और ईरान ने चेतावनी दी है कि अगले आने वाले कुछ घंटे इजरायल के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होने वाले हैं। कहीं ऐसा ना हो ईरान अगर अपने पर आ जाए, अपने पाँच लाख से ज़्यादा सैनिकों को ज़मीन पर उतार दे, तो इजरायल का नामो निशान हमेशा हमेशा के लिए पूरी दुनिया से मिट जाएगा, क्योंकि ईरान के पास इस वक्त पाँच लाख से ज़्यादा लड़ाके सैनिक तैयार हैं और इजरायल के पास अब कुछ भी नहीं बचा हुआ है। जो उसके जहाज़ थे उसमें जो तेल पड़ता है उसमें तेल नहीं बचा हुआ है, और जो टैंक थे टैंक चलने के हालात में नहीं है। यानी बहुत बुरे दौर से इस वक्त इजरायल गुजर रहा है। पूरी दुनिया इजरायल के ऊपर थूकने का काम लगातार कर रही है। लेकिन अब इतना ज़रूर है कि जिस तरीके से जिस तरीके से का, कासिम सुलेमानी के कब्र के ऊपर बम धमाका किया गया है और अब ईरान बैठने वाला नहीं है। लाइव हिंदुस्तान लिखता है, हमास हिजबुल्लाह की आंखों का तारा कौन था ईरानी जनरल कासिम सुलेमानी जिसकी कब्र पर हुए बम धमाके। यानी वो व्यक्ति आज से चार साल पहले मर गया था, दुनिया को उसने अलविदा कह दिया था और अब जो है कि उसकी कब्र पर हमला करवाया है। और बताया जा रहा है कि इजराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू ने जनरल जो है कि जो कमांडर उनके उनके कब्र पर हमला करवाने का काम किया है और इसका बदला अब ईरान लेकर के रहेगा। और हूती विद्रोही लगातार लाल सागर में जो भी जहाज़ आ रही हैं उसको अगवा करने का काम कर रहे हैं। और अमेरिका ने कहा है कि देखो अभी तुम्हारे पास समय है, हूती विद्रोहियों को अमेरिका डरा रहा है, धमकाने का काम कर रहा है, लेकिन हूती विद्रोहियों ने कह दिया है वे लोग डरने वाले नहीं हैं। इंडिया टीवी लिखता है, लाल सागर में हूतियों के आतंक से लाल हुआ अमेरिका, कहा जहाज़ों पर हमले बंद नहीं हुए तो करेंगे ऐसा हाल। आगे इंडिया टीवी लिखता है, इजरायल हमास युद्ध के चलते लाल सागर में हूती विद्रोही लगातार इजरायली जहाज़ों और उसकी तरफ जाने वाले दूसरे वाणिज्य जहाज़ों पर ड्रोन हमले कर रहे हैं। ये इससे अमेरिका समेत अन्य देश बौखला गए हैं। हूतियों को इन देशों ने अब बड़ी चेतावनी दी है। अमेरिका और बारह सहयोगी देशों ने बुधवार को हूती विद्रोहियों को चेतावनी दी है और कहा है कि आप लोग हमले को बंद कर दीजिए, आप लोग लाल सागर में हमले मत कीजिए, जो भी जहाज आ रहे हैं, वरना इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। लेकिन वहीं मिस्टर कुल लिखते हैं, ईरान के ऊपर अब तक सबसे बड़ा आतंकी हमला, मरने वालों की संख्या 105 बताई जा रही, घायल की संख्या 200। ईरान ने यूरोपीय संघ को सख्त चेतावनी देते हुए कहा, चाहे इजरायली हो या कोई और, घर में हम लोग घुसकर मारने का काम करेंगे। यानी अब इजराइल बहुत बुरे फंसता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि कब्र पर हमला करवाना इजराइल के लिए बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ने वाला है और इजराइल को नुकसान तो उठाना पड़ेगा। ईरान ने साफ तौर पर इजराइल और तमाम देशों से कह दिया है कि देखो ईरान से पंगा लिए हो, इसका खामियाजा तो तुमको भुगतना ही पड़ेगा। और यकीन मानिए फिलिस्तीन बहुत जल्द आज़ाद होने वाला है, क्योंकि ये लड़ाई अब अंतिम मोड़ पर, निर्णायक मोड़ पर आ चुकी है और इजराइल पूरी तरीके से खत्म होने की कगार पर भी आ गया है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप लोग पूरी वीडियो पर हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।